हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं GTL Infra के स्टॉक के बारे में। फ्रेंड्स, GTL Infra के स्टॉक में ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि 20% की गिरावट देखने को मिली है पिछले एक हफ्ते में। जी हाँ दोस्तों, पिछले एक हफ्ते में स्टॉक लगभग दो रुपये चालीस पैसे के लेवल से एक रुपये अस्सी पैसे के लेवल्स पर आ गया है। अब क्या करना चाहिए दोस्तों, बाय करना चाहिए, सेल करना चाहिए या होल्ड करना चाहिए, और क्या होंगी कल के इंट्राडे टारगेट, स्टॉप लॉस और रेजिस्टेंस। तो वीडियो का एंड तक देखना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स मार्केट्स की बात कर लें तो दोस्तों मंडे के दिन भी आई थिंक सो मार्केट्स में आपको रेड में ही रहने वाले देखने वाले मिलने वाले, क्योंकि आप देख सकते हैं एसजीएक्स निफ्टी लगभग 130 पॉइंट्स नीचे। तो मंडे के दिन भी दोस्तों एक gap up gap down opening possible है, तो आपको थोड़ा अलर्ट रहना पड़ेगा मंडे के दिन, क्योंकि मंडे के दिन भी आप कह सकते हैं कि मार्केट में गिरावट हावी होती हुई देखने को मिल सकती है। प्लस दोस्तों अब स्टॉक के बारे में बात कर ले तो दोस्तों स्टॉक ने आप कह सकते हैं कि एक मोमेंटम ट्रैप बनाया है और ऑलमोस्ट बियरिश मोमेंटम दोस्तों स्टॉक में अपने को देखने को मिला है पिछले एक महीने में। स्टॉक ऑलमोस्ट दोस्तों 23% गिरा है with in a month and आप कह सकते हैं कि इसने अंडर परफॉर्म किया है निफ्टी को फ्रॉम 4% लास्ट मंथ और ऑलमोस्ट 65% नीचे ट्रेड कर रहा है अपने 52 वीक हाई से। तो डेफिनेटली दोस्तों अभी स्टॉक काफ़ी ज़्यादा गिरावट कर गया है। इसका अगर 52 वीक हाई का बात करें तो I think चार रुपये का लेवल इसका 52 वीक हाई था। तब से दोस्तों आप कह सकते हैं कि स्ट्रेट अवे गिरावट होती हुई देखने को मिल रही है। एक रुपये अस्सी पैसे के लेवल्स पर स्टॉक अभी करंटली ट्रेड कर रहा है। स्टॉक की अगर टेक्निकल्स की बात करें तो अभी दोस्तों technically stock very bearish zone में है, बट दोस्तों आप कह सकते हैं कि एंड में मार्केट की क्लोजिंग के टाइम एक शार्प रिकवरी स्टॉक में देखने को मिलती थी। लोअर सर्किट से स्टॉक आप कह सकते हैं रिवर्स होता हुआ देखने को मिला है और एकदम फ्लैट क्लोजिंग दिया है। तो ये स्टॉक के लिए आप कह सकते हैं कि एक अच्छा मूव है, अच्छी खबर है। अब दोस्तों रेजिस्टेंस की बात कर लें दोस्तों, ये रेजिस्टेंस उन लोगों के लिए जिन्होंने बहुत ऊपर लेवल्स पर बाइंग कर रखा है, किसी ने 260 पर, 280 पर, दो रुपए के लेवल पर जिसने बाय कर रखा है, उन सब के लिए एक रेजिस्टेंस लेवल्स आप देख सकते हैं ये। अब स्टॉक में दोस्तों आप कह सकते हैं कि मंथली बेसिस पर ये रेजिस्टेंस बचे, 240 का एक रेजिस्टेंस और 270 का एक रेजिस्टेंस। ये रेजिस्टेंस अगर स्टॉक क्लियर करता है, लॉन्ग टर्म बेसिस की मैं बात कर रहा हूँ, तो डेफिनेटली स्टॉक तीन रुपए का चार रुपए का लेवल भी छू सकता है। अब सपोर्ट की बात कर लेते हैं तो स्टॉक सपोर्ट नंबर वन पर खड़ा है जो कि वन रुपीज एट्टी थ्री पैसे है। जी हाँ फ्रेंड्स, वन रुपीज एट्टी पैसे के लेवल पर अभी स्टॉक सपोर्ट लेवल पर खड़ा है और आप कह सकते हैं कि इस सपोर्ट लेवल से भी नीचे स्टॉक चले गया था, देन फिर एक रिकवरी देखने को मिली और ऑलमोस्ट वन एटी रुपीज के लेवल्स पर स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है। अब अगर डेली बेसिस के मैं आपको रेजिस्टेंस की बात करूं तो कल के दिन दोस्तों मुझे लगता है कि स्टॉक आपको नीचे ट्रेड होता हुआ देखने को मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों इसके पीछे कुछ कारण है। मार्केट्स में आप देख सकते हैं भारी गिरावट है, मार्केट्स में अनिश्चितता है। पिछले एक महीने में निफ्टी में ऑलमोस्ट सिक्स परसेंट की गिरावट हो गई है। तो डेफिनेटली दोस्तों आप कह सकते हैं कि मार्केट की गिरावट के स्टॉक GTL Infra के स्टॉक में गिरावट हो रही है।
अगर मार्केट आप कह सकते हैं कि ब्रेक ब्रेकआउट देता है तो डेफिनेटली जीटीएल इंफ्रा का स्टॉक अपर सर्किट तो लगा ही देगा। जी हाँ फ्रेंड्स, जीटीएल इंफ्रा का स्टॉक अपर सर्किट भी लगा सकता है अगर मार्केट में तेजी होती है। मार्केट्स के डिपेंडेंट में जीटीएल इंफ्रा का स्टॉक चलता है। तो कल के दिन दोस्तों डेफिनेटली एक लोअर सर्किट का दिन हो सकता है स्टॉक के लिए। 175 का level I think so opening पर आपको देखने को मिल सकता है। बट हाँ, एक रिकवरी में स्टॉक बंद हुआ है तो डेफिनेटली दोस्तों स्टॉक के अंदर कल बाइंग जोन भी क्रिएट हो सकता है। एंड I think so अगर अगर मार्केट ने साथ दिया तो अपर सर्किट भी लग सकता है। तो चलिए दोस्तों अगर वॉल्यूम की बात कर लें तो दोस्तों ऑलमोस्ट 49 मिलियन की वॉल्यूम देखने को मिली है और कंसिस्टेंटली दोस्तों वॉल्यूम में बिल्डअप देखने को मिल रहा है। स्टॉक ऑलमोस्ट आपको कह सकते हैं हर दिन 40 मिलियन से ज़्यादा की वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। बट दोस्तों जीटीएल इंफ्रा वो स्टॉक है जिसमें 200 मिलियन की वॉल्यूम भी आम लेवल्स पर देखने को मिलती थी। अभी हाँ थोड़ा वॉल्यूम में गिरावट आप सभी को देखने को मिल रहा है। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं जीटीएल इंफ्रा के इंट्राडे चार्ट्स पर और कल के एंड लॉन्ग टर्म के इंट्राडे टारगेट स्टॉप लॉस और रेजिस्टेंस पर चर्चा करते हैं। तो फ्रेंड्स जीटीएल इंफ्रा के इंट्राडे चार्ट्स पर आ गया हूं मैं क्लियरली। स्टॉक ने हाँ दोस्तों आप कह सकते हैं कि वन रुपीज सेवेंटी फाइव पैसे के आप कह सकते हैं लेवल को रिस्पेक्ट किया, बट आप कह सकते हैं ऊपरी स्तरों पे स्टॉक ने एक बार भी वन रुपीज एट्टी फाइव पैसे का लेवल टच नहीं किया। आप क्लियरली इधर देख सकते हैं one seventy five, one seventy five and one eighty. Stock ने अपने ओपन के ऊपर आप कह सकते हैं जाता हुआ नहीं देखने को मिला। स्टॉक पूरे दिन भर आप कह सकते हैं कि आज एक अच्छी तेजी के मूड में था, बट आप कह सकते हैं मार्केट मार्केट इसको आप कह सकते हैं कि गिरावट की तरफ लेके जा रहे थे। मार्केट बढ़ते तो स्टॉक में भी एक चाल आती, बट आप कह सकते हैं कि चाल सस्टेन नहीं हो पाती और दिन में इसने कम से कम आप कह सकते हैं 100 बार ट्राई करा था, ऊपर आने की कोशिश कर रही थी। अब दोस्तों अब लॉन्ग टर्म टारगेट्स की मैं बात कर लूँ तो दोस्तों मुझे लगता है कि अगर टू रुपीज़ फोर्टी पैसे टू रुपीज़ सेवेंटी पैसे का लेवल स्टॉक छूता है तो that means कि स्टॉक में एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट है और स्टॉक आप कह सकते हैं कि चार रुपये तक का दर्शन बहुत जल्द कर सकता है। अब दोस्तों आपको लेवल की बात करूं तो दोस्तों वन रुपीज़ फिफ्टी पैसे एक लेवल है जहां से स्टॉक में तेजी हुई थी। अब स्टॉक डायरेक्ट उसी लेवल पर आने के लिए मुझे लग रहा है कि कोशिश कर रहा है और उस लेवल से आप कह सकते हैं कि स्टॉक में स्ट्रॉन्ग सप्लाई जोन आएगा और उस दिन से स्टॉक में अपर सर्किट लगना तय है दोस्तों। जी हाँ, ये लेवल वन रुपीज़ फिफ्टी पैसे एक अहम लेवल है। अगर मैं आपको एक साल का चार्ट भी दिखाऊं तो उसमें भी आपको ईजिली विजिबल होगा। आप देख सकते हैं वन रुपीज़ फिफ्टी पैसे ये लेवल आ गया। यहाँ से स्टॉक ऑलमोस्ट चार रुपये तक का लेवल छुआ, then आप कह सकते हैं अभी सीधे उसी लेवल पर ट्रेड कर रहा है एंड उसी लेवल पे स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है, हाइज बना रहा है, लोज बना रहा है। तो फिर दोस्तों आप कह सकते हैं कि वन रुपीज़ फिफ्टी पैसे के लेवल्स पर स्टॉक आ रहा है। That means कि एक सपोर्ट है, बॉटम है और डेफिनेटली इस बॉटम से स्टॉक में एक तेजी हो सकती है। और कल के लेवल्स मुझे लगता है दोस्तों कल के दिन एक लोअर सर्किट का दिन जीटीएल इंफ्रा के स्टॉक में हो सकता है। दोस्तों ये पेनी स्टॉक है इसलिए आपको ज़्यादा इसमें पोजीशंस क्रिएट नहीं करनी है। अगर आप पोजीशन क्रिएट कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप लॉन्ग टर्म के पर्पज से ही इन्वेस्ट करें, क्योंकि आपने अगर ट्रेडिंग बेट के हिसाब से जीटीएल इंफ्रा का स्टॉक को लिया था तो डेफिनेटली दोस्तों आपका स्टॉप लॉस जरूर हिट हो गया होगा। तो दोस्तों that's it for video. Overall आप कह सकते हैं कंपनी धीरे धीरे हालात सुधरते हुए देखने को मिल रहे हैं और I think so 2025 तक ये स्टॉक आपको लगभग चार पाँच रुपए तक के लेवल्स पर देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों that's it for video. Video अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। Thank you friends for watching this video.